मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर फोर आई है, मैथ्स की worksheet है, तो चलिए इसको पढ़ना शुरू करते हैं। पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल करेंगे, डेट डालेंगे, अपना नाम, अपने क्लास टीचर का नाम, और इसी के साथ साथ क्लास में जब आप लिखेंगे तो सेक्शन लिखेंगे साथ में, ठीक है। जो भी आपका सेक्शन है ए बी सी आप लोग लिख लेंगे। अब देखिए यहाँ आपका लिखा है रंग बिरंगी टाइल्स। तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, कलरफुल टाइल्स के बारे में। तो ये आप लोग ने देखा होगा पार्क में, फुटपाथ पे अक्सर ऐसे टाइल्स आपको लगे हुए मिलते हैं, है ना। तो देखिए यहाँ लिखा है, संध्या ने खिड़की से देखा कि उसके घर के सामने वाले पार्क में टाइल्स लगाई जा रही हैं। उसको ये टाइल्स वाला डिज़ाइन जो है वो बहुत सुंदर लगा। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, यहाँ पे कलरफुल कलरफुल है, है ना। उसने पापा को बताया कि उसके स्कूल के पास वाले रास्ते में जो दूसरी तरफ की टाइल डिज़ाइन है, यानी कि जब उसने उन्होंने बताया कि हमारे स्कूल के पास वाला जो पार्क है उसके जो रास्ते हैं उसमें दूसरी डिज़ाइन से है, तो यही टाइल लेकिन उनकी डिज़ाइन बहुत अलग बनी हुई है। उसके पापा ने बताया कि टाइल्स अलग-अलग आकृति यानी शेप और रंग यानी कि कलर के होते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, यहाँ ये वाले टाइल्स की डिज़ाइन अलग है और इन वाले टाइल्स की डिज़ाइन अलग है। अब देखिए यहाँ क्या लिखा है, बच्चों इन चित्रों को ध्यान से देखिए और बताइए कि पहला क्वेश्चन क्या लिखा है, आपने ऐसे टाइल्स और कहाँ-कहाँ देखी हैं। आप उन सभी टाइलों का चित्र कॉपी पर बनाकर रंग भरिए। तो आपने इस तरह की टाइल्स कहाँ देखी हैं, तो आप लिखेंगे पार्क में देखी हैं, ठीक है, सड़क पे देखी हैं, सड़क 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 पर देखी हैं। इसके अलावा स्कूल में भी होती हैं, आप स्कूल लिखेंगे, ठीक है ना। तो ये मेन तीन जगहें हैं जहाँ पे हमें इस तरह की टाइल्स देखने को मिलती हैं। अब आपने जो डिज़ाइन की टाइल्स देखी हैं उसको डिज़ाइंस की टाइल्स को बनाएंगे। ऐसी डिज़ाइन होती हैं, कभी कदार जो है वो थोड़ी सी ये जैसे तीन वाली है, इसी तरह से चार वाली भी होती हैं। तो अगर ऐसे चार वाली आपने देखी हैं तो जो भी डिज़ाइंस आपने देखी हैं आप उसे बना सकते हैं और उसमें कलर कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ अगला क्वेश्चन लिखा है, नीचे कुछ टाइल्स और उनसे बनने वाले डिज़ाइन दिए गए हैं। प्रत्येक डिज़ाइन को उस टाइल से मिलान कीजिए जिससे वो डिज़ाइन बनाया गया है। तो अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये इस तरह के, अब बताइए ये कौन से टाइल से बनेगा, बिल्कुल सही, ये इस टाइल से बनेगा, ठीक है। इस तरह से ये डिज़ाइन कौन से वाले टाइल्स से बनेगी, गुड, इससे बनेगी, है ना। उसके बाद ये वाली डिज़ाइन किससे बनेगी, इससे, और ये वाली डिज़ाइन किससे बनेगी, इससे। आया ना मज़ा। तो इस तरह से आप लोग इन्हें बना लेंगे। आप लिखा है आप सही संख्या लिख कर मिलान कर सकते हैं, जैसे कि आप इस तरह से भी कर सकते हैं। जैसे ए जो है वो थ्री से मिल रहा है तो आपने ए के आगे थ्री लिख दिया, ये ए हो गया और यहाँ से ये थ्री ले लिया।
अब बी किससे मिल रहा है तो आप यहाँ ऐसे करके बी लिखेंगे, ठीक है, और बी जो है वो आपका फोर से मिल रहा है तो आप बी के आगे ऐसे फोर भी लिख सकते हैं और अगर चाहें तो डायरेक्ट मिलान कर सकते हैं, ठीक। अगर नहीं चित्र बनाना चाह रहे हैं तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से सी जो है, सी किससे मिलेगा, सॉरी बी जो है आपका मिलेगा ए से, है ना। रुकिए हम करते हैं दोबारा से। ये बी जो है, बी किससे मिलेगा, वन से मिलेगा। उसके बाद सी जो है किससे मिलेगा, फोर से मिलेगा, और डी जो है वो किससे मिलेगा, टू से मिलेगा। तो इस तरह से भी आप कर सकते हो और डायरेक्ट भी मिलान कर सकते हैं। तो ये worksheet आपकी यहाँ कंप्लीट होती है। इसके अलावा टीचर्स से कहा गया है आपको अच्छे से समझाएं। इसके अलावा आपके टी-, आपके पेरेंट्स को बताया गया है कि आप लोगों को बताएं कि हज़ारों साल पुराने जो कलाएँ, कलाकृतियाँ निकलती हैं, जो हमें सभ्यता के द्वारा ले-, मिलती हैं, जैसे कि हड़प्पा सभ्यता में मिली है ना, वो सारी कला-, जो कलाकृतियाँ हैं वो बहुत पुराने ज़माने का प्रतीक है। तो इसके बारे में आप लोग अपने मम्मा पापा से जानेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे, ठीक है। चलिए तो आज की worksheet को हम यहीं ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.